नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 14 और 15 जून कैसा रहेगा, आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही आपको बताएंगे कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकेंगे। आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर, इसके लिए क्या करें क्या ना करें, क्या कहते हैं आपके सितारे, आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, किस प्रकार के कर्मों को करना आपके लिए शुभ रहेगा, किस प्रकार से समाज में आप अपनी एक अलग छवि, अलग पहचान बना सकते हैं, समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपके इज्जत कर सकते हैं, आपके मान मर्यादा, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार बढ़ोतरी होंगी, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों की बात करें तो आपके लिए 14 और 15 जून का समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आपका भाग्य आपका साथ देगा और पहले आपके सामने आने वाली कठिनाइयां भी अब गायब होती हुई दिखाई दे रही हैं। रुके हुए काम भी प्रगति करेंगे। रचनात्मक खोज आपको आकर्षित करेंगे। यदि आप लेखन के क्षेत्र से जुड़े हैं, साहित्य कला के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपको नई परियोजनाओं पर काम करने के बेहतरीन मौके मिलेंगे। आपके कामकाज की सराहना होंगे तथा आपको इसी संबंध में विदेश यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं। आपकी आय स्थिर रहेंगी। आप भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए धन खर्च भी कर सकते हैं। आपको प्रभावशाली लोगों का सहयोग मिलेगा। अच्छी प्रगति होंगी। पारिवारिक संबंध भी आपके अच्छे रहेंगे। आप अपने जीवन साथी के साथ सुखमय जीवन को व्यतीत कर सकोगे। आपका खर्च अधिक हो सकता है। आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण रखने होंगे। भाग्य पक्ष भी आपका काफ़ी मजबूत रहेगा। आप राजनीतिक या सामाजिक जीवन से जुड़ सकते हैं और आपको जीवन में काफ़ी शुभ परिणामों की प्राप्ति होंगे। आयात निर्यात, विदेश कार्य, व्यापार तथा विदेश यात्राओं के लिए भी आपका समय बेहतर रहेगा। आप भाग्य से अधिक कर्म पर भरोसा करेंगे। आपको जुआ, सट्टा आदि से दूर रहने की आवश्यकता रहेंगी। जीवन साथी से मतभेद उत्पन्न होने के लगातार संकेत मिल रहे हैं, अतः स्वयं को शांत बनाए रखें और आप अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करने की कोशिश करें। घर के साजो सामान पर खर्च हो सकता है। आपको अपने भाई बहनों का पूर्ण सहयोग मिलने के प्रबल योग दिख रहे हैं। आपके भाग्य और कर्म का अद्भुत मेल भी आपको प्राप्त होगा।
मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप किसी महिला मित्र के सहयोग से सभी कार्यों को पूरा कर सकते हैं और उन्नति के आसार भी बन रहे हैं। अच्छे अच्छे कार्यों को कर सकते हैं और सारे के सारे कार्यों को सही तरीके से पूरा करने की वजह से आपको खुशियां भी प्राप्त होंगी। नौकरी में परिवर्तन की राह देखने वालों के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। भाग्य तथा आपके प्रयासों के कारण आप एक बेहतर परिवर्तन करने में काफ़ी समर्थ रहेंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका यथावत रहेगा। आपके शत्रुओं का समूल जो है वह नष्ट करने में आप काफ़ी सक्षम होंगे और कोई भी पुराना विवादित मामला भी आपका समाप्त होगा। परिणाम आपके पक्ष में होंगे, परंतु आपका समय अनुकूल होने के बावजूद लगातार शत्रु पनप रहे हैं, आपको परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। आपको इस समय नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। कार्यक्षेत्र में नए प्रयोग से आप अधिक धन कमा सकते हैं। शिक्षा प्रतियोगिता के लिए भी आपका समय काफ़ी बेहतर रहेगा। नौकरी की तलाश करने वालों के लिए यह समय काफ़ी शुभ समाचारों की प्राप्ति करवाने वाला है। आपके लिए यह समय अनावश्यक क्रोध से बचना श्रेयस्कर होंगे। आप क्रोध ना करें। हालांकि आपको आर्थिक तनाव तो रह सकते हैं, आपको समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, आपके जीवन में आपको थोड़ी बहुत समस्याओं का सामना भी तो करना पड़ सकता है, परंतु आपका समस्या जो है वो क्रोध से समाप्त नहीं होंगे, बल्कि उसका और आपको निष्कर्ष निकालना होगा। आप अपने सभी कार्यों को सही तरीके से पूरा करने के लिए अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने का प्रयास कर सकते हैं। आपके प्रयास आपको फल देंगे, आपका वर्चस्व बना रहेगा। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत करेंगे। इसके साथ ही मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप शाम को अपने जीवन में काफ़ी खुशियां पास कर सकते हैं। शाम को हो सके तो आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। आपको आपके जीवन में काफ़ी शुभ परिणामों की प्राप्ति होंगी और कई सारे ऐसे बिगड़े कार्य हैं जो कि अब आपके बनने लगेंगे। यदि किसी बड़ी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सफलता मिल सकती है। जीवन साथी के साथ सुखद यात्रा का योग भी बना हुआ है। साथ ही लंबे समय से संतान सुख से आप जो कामनाएं कर रहे थे, संतान सुख से जो आपकी इच्छाएं थी वो भी आपकी पूरी हो सकती हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफ़ी शुभ रहेगा, अच्छा रहेगा और नए कार्यों को करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।